Hello friends, welcome to R K classes. तो दोस्तों, हमारे पास बुक है speedy की, जो कि समान अध्ययन सार संग्रह है। BPSC पीटी बिहार दरोगा सचिवालय के लिए महत्वपूर्ण है। कुल पैंसठ सौ इसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न है और ऐसे समय में आप जब एग्ज़ाम नज़दीक हो तो हमें लगातार जो है टेस्ट लगाते रहना चाहिए, क्योंकि जब चीज़ों को आप सॉल्व करते हैं तो आपको एक अंदर से कॉन्फिडेंस आता है। यदि आप लोग सपोर्ट करते हैं तो दो से तीन दिन में ये पूरा जो है इसमें 94 टेस्ट पेपर सारा अपलोड कर देंगे, लेकिन आपके सपोर्ट के बाद ही, अन्यथा जो है इसको अपलोड करने से कोई भी फ़ायदा नहीं होगा मेरे लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा Test paper 1। ये हमारा Test paper 1 है, देखेंगे इसमें कुल प्रश्नों की संख्या 40 होगी। आप टेस्ट ज़रूर लगाइए और देखिए कितने मार्क्स आते हैं। पहला प्रश्न देखिए क्या कहता है कि सर्वप्रथम भारत को इंडिया कहकर किसने संबोधित किया था। तो ध्यान रखिए, सबसे पहले भारत को इंडिया यूनानियों ने कहा था। ध्यान रखिएगा, यूनानियों ने। भारत को इंडिया सबसे पहले किसने कहा था? यूनानियों ने। आगे देखते हैं, कहता है भारतीय उपमहाद्वीप में कौन सम्मिलित नहीं है। अच्छा सवाल है, तो ध्यान रखिए श्रीलंका जो है ये भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित नहीं है, श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा भारत के कितने राज्यों को स्पर्श करती है। तो ध्यान रखिए उत्तर प्रदेश की सीमा जो है भारत के आठ राज्यों को स्पर्श करती है, आठ राज्यों को स्पर्श करती है। अगला सवाल कि भारत की जल क्षेत्र सीमा कहाँ तक फैली हुई है। तो ध्यान रखिए भारत की जो जो जल सीमा क्षेत्र है वो बारह समुद्री मील तक फैली हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है। तो ध्यान रखिए भारत का सबसे पूर्वी बिंदु जो है ये किबिथू है, किबिथू। ठीक है, पश्चिमी पूछे तो वो गुहार मोती है, ध्यान रखना है। कहता है कि भारत की मुख्य भूमि का अक्षीय विस्तार कितना है। तो ध्यान रखिए ये है आठ डिग्री चार से सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है कि भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ पर होता है। तो ये होता है लेह लद्दाख में। फिर पूछ रहा है कि भारत का देशांतरीय क्या हो, जो है विस्तार क्या है। तो ये है, ऐसे याद रख सकते हैं सेवन एटी सिक्स एक नंबर होता है, अड़सठ डिग्री सात से संतानवे डिग्री पच्चीस पूर्वी देशांतर। फिर कहता है भारत का संलग्न क्षेत्र सीमा, संलग्न क्षेत्र सीमा जो है ये इसका कहाँ तक इसका फैला हुआ है। तो ध्यान रखिए ये हमारा 24 माइल तक है। इसी तरह के क्वेश्चन जो था वो जल क्षेत्र सीमा था वो 12 समुद्री मील है, ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि भारत का औसत समुद्र तल का मापन किस तट से किया जाता है? तो ये हम लोग करते हैं चेन्नई तट से। नेक्स्ट है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश या राज्य कौन सा है? तो ये है जम्मू कश्मीर। भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र ये कहाँ तक इसका विस्तार है? तो ध्यान रखिए ये 200 समुद्री मील तक इसका विस्तार है। तीन चीज़ों को आप ध्यान में रखना है, क्या क्या? जल क्षेत्र सीमा 12 समुद्री मील है, संलग्न क्षेत्र सीमा जो है 24 समुद्री मील है, अनन्य आर्थिक क्षेत्र 200 समुद्री मील है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं, क्या कहता है कि भारत का पश्चिमी बिंदु कौन सा है? तो पश्चिमी बिंदु है गुहार मोती, पूर्वी है किबिथू। कहता है भारत के कितने राज्य अंतर्राष्ट्रीय सी-, स्थलीय सीमा को स्पर्श करता है? ऑप्शन देख लेते हैं। सही जवाब है सी सोलह राज्य। अगला सवाल है कि भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो हम लोग जानते हैं बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर। कहता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश जो है ये कौन है? ध्यान रखिए ये है हमारा लक्षद्वीप। लक्षद्वीप। कहता है कि रत्नाकर किस महासागर का उपनाम है? अच्छा सवाल है, ध्यान रखिए रत्नाकर जो है ये हिंद महासागर का उपनाम है, रत्नाकर। नेक्स्ट कहता है कि मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है कन्याकुमारी। मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु क्या है? कन्याकुमारी। नेक्स्ट है कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? तो ध्यान रखिए आठ राज्यों से कर्क रेखा भारत से गुजर रही है। आगे कहता है कि कर्क रेखा भारत के किस राज्य से नहीं गुजरती? तो ध्यान रखिए मित्र पर गमछा झार इसका ट्रिक है और ये जो है मणिपुर से नहीं गुजरता है। कहता है भारत में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? तो ये है हिंदी। विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का स्थान कौन सा है? तो ये है सातवां। कैसे याद रखेंगे आप ट्रिक से? रुक चीन अब आया भारत। कहता है भारत की दक्षिणी बिंदु भूमध्य रेखा से कितनी दूर है? तो ये है आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर। देखिए दोस्तों, अगर आपको लग रहा है कि ये सभी प्रश्न जो हैं आप अगर इन्हें हल्के में ले रहे हैं तो आप गलत ले रहे हैं, क्योंकि इस तरह के प्रश्न ही एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। तो ऐसे प्रश्न तो हमें याद होने ही चाहिए। कहता है भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन है? तो ध्यान रखिए ये है भील। भारत की सबसे बड़ी जनजाति भील है।
कहता है हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? तो ध्यान रखिए हिमालय एक वलित पर्वत है। हिमालय कैसा पर्वत है? वलित पर्वत है। साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा कहाँ से गुजरती है? तो ध्यान रखिए ये गुजरती है नैनी से, इलाहाबाद के नैनी से, और कुल पाँच राज्यों से होकर के गुजरती है। कहता है भारत को सर्वप्रथम हिंदुस्तान किसने कहा था? हिंदुस्तान, तो ध्यान रखिए ये कहा था फ्रांसीसियों ने। आगे देखते हैं हमारा 28 नंबर क्वेश्चन क्या है। कहता है साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर कुल कितने राज्यों से गुजरता है? देखिए ये क्वेश्चन इस बार बिहार दरोगा में इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। पाँच राज्यों से होकर के ये गुजरता है। कहता है कि एक समुद्री मील बराबर कितना होता है? तो ध्यान रखिए एक दशमलव आठ सौ बावन मीटर, एक समुद्री मील बराबर आठ सौ बावन मीटर। कहता है कि भारत की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो ये है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर, कुल की बात हो रही है। नेक्स्ट है कि भारत का सर्वाधिक वनाच्छादित राज्य कौन सा है? तो ये है हमारा मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश। लेकिन प्रतिशतता के आधार पर कौन सा है ये आपको कमेंट करके बताना है। कहता है कि इंदिरा पॉइंट को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो देखिए इंदिरा पॉइंट को पिग्मेलियन पॉइंट और पार्सन पॉइंट भी कहते हैं। कहता है कि भारत के कुल कितने राज्य स्थल रुद्ध हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिए। तो भारत के कुल लैंडलॉक हैं ट्वेंटी। अगला सवाल है, ऐसे भारत के कुल पाँच ऐसे राज्य हैं जो कि किसी से सीमा नहीं बनाते। द्वीपों सहित भारत की कुल समुद्री तटरेखा की लंबाई कितनी है? द्वीप के सहित तो यह है पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर, ऐसे इकसठ सौ किलोमीटर है। कहता है कि साढ़े बिरासी पूर्वी दिशांतर रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर के गुजरती है? सेम क्वेश्चन आ गया है, तो ये पाँच राज्य से होकर के गुजरती है, इलाहाबाद के नैनी से, और ये साढ़े पाँच घंटा जीएमटी मतलब आगे है ये ग्रीनविच से। कहता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो ध्यान रखिए वो है वेटिकन सिटी। नेक्स्ट है कि साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है भारत के किस राज्य से होकर के नहीं गुजरती है? तो ध्यान रखिए ये तमिलनाडु से नहीं गुजरता है, कुल पाँच राज्य से गुजरता है। कहता है विश्व के कुल क्षेत्रफल का भारत में कुल कितना भूभाग है? तो ये है दो दशमलव चार दो भाग भारत का है। कहता है केंद्र शासित राज्य पुडुचेरी की सीमा एवं क्षेत्र कितने राज्यों में फैला है? तो ये फैला है चार राज्यों में।
भारत के कितने राज्य हिमालय पर्वत को स्पर्श करते हैं? तो ये है कुल दस राज्य जो हैं हिमालय पर्वत को स्पर्श करते हैं। तो ये टेस्ट वन कंप्लीट हो गया कम समय में। तो मिलेंगे अगले टेस्ट में। इसको अधिक से अधिक सपोर्ट करें। धन्यवाद।